नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां हम आपको रोचक और सोचने पे मजबूर करने वाली हिंदी कहानियां प्रस्तुत करते हैं। आज की कहानी है गुलाब की कहानी, साझेदारी और समर्पण की कहानी। तो बैठिए, आराम करें और इस सुंदर कथा में हमारे साथ चलें जो एक शक्तिशाली संदेश को लेकर है। एक छोटे से गांव में एक छोटा सा गुलाब बगीचा था, जहां एक प्यारे से गुलाब नामक फूल रहता था। गुलाब फूल का सपना देखता था कि उसका आकार बड़ा हो जाए ताकि सभी लोग उसकी सुंदरता को देख सकें। गुलाब फूल का सपना देखकर एक आलसी कीट भी वहां आ गई। यह कीट गुलाब के साथ साझेदारी करना चाहती थी ताकि उसे भी गुलाब की सुंदरता का हिस्सा मिल सके। धीरे धीरे गुलाब और कीट मिलकर बगीचे को और भी सुंदर बना दिया। गुलाब ने सीखा कि सच्ची सुंदरता साझेदारी और समर्पण से ही आती है। उसने अपने सपने को पूरा करने के लिए कीट के साथ मिलकर काम किया और देखा कि सफलता में भागीदारी का अद्भुत महत्व है। गुलाब ने सीखा कि सच्ची सुंदरता को हमेशा समर्पितता और साझेदारी के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। कहानी का सीख है कि सच्ची सुंदरता और सफलता साझेदारी और समर्पण के माध्यम से ही आती है। गुलाब ने सीखा कि हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए दूसरों के साथ मिलकर काम करना चाहिए। आशा है कि आपको गुलाब की कहानी पसंद आई होगी। अगर आपने इसे आनंद लिया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम जल्दी ही मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद और शुभकामनाएं।